तो आज की एपिसोड में हम लोग अपने दोनों टार्गिट्स को एक एक्सिडेंट में मारेंगे तो देखा जाए तो बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड और सिंपल सा प्लान है और आई होप कि आप लोगों को यह पसंद आएगा तो स्टार्ट करते हैं जल्दी से स्किप करते हैं से क्योंके ब्रीफिंग और इनीशियल कट सीन हम लोग अपनी पहली एपिसोड में देख चुके हैं तो बार बार देखने की जुरूत नहीं है हमें और लास्ट टाइम इनीशियल कट सीन में हमें पता चला था कि मैंडोला को नहीं पता कौंग ने कौन सी लोकेशन चूस किया जहां पे यह लोग मीटिंग करेंगे और डील को फाइनल करेंगे तो एक सेक्योर्टी गार्ड ने आके मिलना था मेंडोला से और फिर उसे लेके जाना था मीटिंग की लोकेशन पर पर जिस गार्ड ने ये काम करना था उसकी तब्याद खराब हो गई है तो अच्छे शेहरी का सबूत देते हुए ये काम अब हमें करना पड़ेगा तो हमें इसकी यूनिफॉर्म चाहिए होगी तो चलके वो लेते हैं और फिर इसकी जगाँ पर हम जाके मिलेंगे मेंडोला से चल भाई तू रस्ट कर बस अपने कपड़े हमें दे दे तो लगे हाथ हो इस सेकेंड स्क्यूर्टी गार्ड को भी भ्योश करते जाएंगे क्योंकि ये बंदा हमें गार्ड की डिजगाइस में पहचान सकता है और जब हम लोग यहां पे अपने इनिशियल सूट को वापि चलते हैं और राइट तो यह भी जाएगा डंप्स्टर में और इसके बाद हम लोग जाके मिलेंगे मेंडोला से और उसे लेके जाएंगे मीटिंग की लोकेशन पर अभी मेंडोला पहुंचा नहीं होगा शिशा काफे में क्योंके हम जरा जल्दी जा रहे हैं अबनिसपत जब हम फोर्चुन टेलर की डिजगाइस लेके गए थे उससे जरा तेज काम हो गया यह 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 रा मेंडोला भी तो यह बंदा अगें हमें फॉलो करेगा इस तरह लास्ट एपिसोड में फॉलो कर रहा था तो इस बिल्डिंग की चट्पे हमें लेके जाना जहां पर मीटिंग का इतमाम किया गया है आ रहा है ना ठीक है तो तो अपरचुनिटी क्योंके कम्लीट हो चुकी है तो अब में तेजी से मूव करूंगा क्योंके हमें मेंडोला के साथ साथ चलने की ज़रूँद नहीं है और चलके एक्सिडेंट को प्रिपेर किया जाए तो यह जो गार्ड ऐसे डिस्ट्रक करना है क्योंके यह बंदा जो है वो हमें इस पाइप के साथ छे चार करते हुए नहीं देख सकता तो जैसे यह नीचे जाएगा हम लोग अपना काम करेंगे एंड डाट सिट तो बिसिकली एक्सिडेंट के लिए जो त्यारी करने थी वो सारी हो चुकी है और अब सिंपली हमने जस्ट वेट करना है सिर्फ और सिर्फ वेट करना है और लगे हातों क्योंके मेरवास मोका है तो एक सेक्योटी गार्ड को भी भेहोश कर लें क्योंके जब यहां पर धमागा होगा और एमर्जंसी वाली सिट्यूशन बनेगी तो मैं नहीं चाहता के प्रॉलम क्रियेट हमारे लिए क्योंके हमने एक्सपलोजन के बाद मेंडोला की बोडी पर से वो डाकॉमेट्स भी पिक करने है एरिया लीव करने से पहले आसा नहीं है कि बस हम एक्सपलोजन देखें और बस पर चले जाए तो जितने कम गार्ड एरिया सर्च कर रहे होंगे उतना बेतर है बट अनफोर्चुनेटली एक गार्ड जो वहाँ पर मुझूद है और एक गार्ड जो कॉंक के साथ हाएगा वो दोनों ही हमें गार्ड की डिजगाइस में पहचान सकते हैं तो यह प्रॉब्लम स्टिल काफी रहेगी तो कॉंक साब जो है वो अभी मैं भूल गया था कि इस पंदे ने कॉल करनी थी कि मेंडोला पहुंच गया आजो चत पे मैंने इसे पहले भी होश कर दिया तो वो बुला नहीं सका मैंने जब उसे देखा बैठे हुए तो मुझे याद आया कि यह उटकी उनिरा भी तक तो यह काम पिर हमें करना पगा क्योंकि मैंने इसे भी होश करना नहीं था क्योंकि छट पे तीन गार्ड होते और यह बचारा अकेला गार्ड असा था जो तो हमें नहीं पहचान सकता डिस गाइस में तो इसे भी होश करना इतना कोई ज़्यादा फाइदेमन था नहीं मुझे तो बस ऑपरजूनिटी नज़ राई और मैंने का चलो एक लिस्ट एक बंदा कमी हो रहा है ना तो मैंने इस चेकर में बस कर लिया लाजमें नहीं है इ इसलिए मेरे माइंड से स्लिप हो गया बट बहराल कॉंग जो है वह मूव कर रहा है और छट पर आके जो इनकी मीटिंग होगी वह स्टार्ट होगी और मीटिंग सक्सेस्फुल होने के बाद जब यह सेलिबरेट कर रहे होंगे तब हमें भी कुछ मिलेगा सेलिबरेट करने के लिए बस पहुंचने वाला है तो बैसिकली हमने यहां पर वेट करना है यहां से हम इस सारे मामले को देखेंगे क्योंकि यहां पर यह गार्ड हमें नहीं देख सकता बस पहुंच चुका है कॉंग बस आगया और मैं बस होप कर रहा हूं कि कॉंग यह वला रास्ता ना ले जिस रास्ते पर मैं बैठा हूं यह उस तरफ सही घूम किया है अओ वैल कोई बात नहीं हम भी चकर काट क्या जाएंगे अगें that is Kong Duokués it will be our high rises that dominate the scenery तो मिटिंग होने स्टार्ट मतलब इनकी दील स्टार्ट होने वाली है तो कोंग अब माल चेक कर रहा है तेमिट करने से पहले और उसे जो चीज़ वो बाय कर रहा है पसंद आएगी तो डील सकस्सफुल हो जाएगी एक रहा से तो पैसा दिया जा रहा है डील से खुश है वो और सेलिब्रेशन स्टार्ट होने वाली है और बहुत चल्द हमारी भी स्टार्ट हो जाएगी और सेलिब्रेट करेंगे यह हुका पीके और हुका जलाते ही क्या होगा आइडिया हो चुका है आप लोगों को तो तो टार्गेट्स मारे के जा चुके हैं और अब बस हमने डाकुमेंट्स पिक करने हैं और निकलना यहां से खीक है तो जब तक वहां बिजी है हम लोग जल्दी से डाकुमेंट्स पिक कर लें की तर हैं नाइस तो सिंपली बस अब रूफ से नीचे चले चलके अपना सूट लें और एरिया लीप करें अल्राइट तो तीनों अब्जेक्टिस हमारी कम्प्लीट हो चुकी है सूट हमने पिक कर लिया और मुझे पताजिएगा यह एपिसोड आप लों कैसी लगी और हम हिट मैन की लास्ट एपिसोड के साथ मिलेंगे नेक्स्ट एपिसोड में जिसमें हम यह मिशन सूट ओनली चैलिंग के साथ कंप्लीट करेंगे और अपनी गेम को एंड करेंगे तो मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में तब तक के लिए बाई बाई